नमस्काल दोस्तों मैं पंकच प्रेम आप लोगों का स्वागत करता हूँ हमारे यूटुब चैनल डोयल चैंपियन में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं वल्ली थ्री थिंस गिप्स यू 100% सक्सेस ये तीन बातें आपको 100% सफलता दिलाएंगी तो दोस्तों आगे जानने से पहले सफलता के बारे में जान लेते हैं एक बड़ा सुंदर सा सब्द है सफलता काम्याबी, उन्नती, परगती ऐसे बहुत सारे कितने-कितने नाम है लेकिन हम लोगों को बच्पन सही सिखाया जाता है सफल बनो, काम्याब बनो लेकिन क्या होता है सफल होना अखिर काम्याब होना या क्या माइने होते हैं सफलता के काम्याबी के हमें कैसे सफल होना है या फिर किसे हम सफल इंसान कहींगे दोस्तों हम जब अपने आज पास के माहूल को देखते हैं तो हमें सिर्फ और सिर्फ अंधी दौड में बेमतलग दौडते भादते इंसान नजराते हैं आखिर इंसान पाना क्या चाहता है उसके लिए जिन्दगी के माइने क्या है बहुत सारे लोगोंने अलग-अलग बाते सुनी होंगी जिन्दगी एक संगर्स है, जिन्दगी एक युद्ध है, जिन्दगी एक खेल है, तो जिन्दगी एक कविता है, जिन्दगी एक जुवा है, जिन्दगी एक दर्सन है यानि जितने लोग उतनी उतनी बाते क्या करते हैं यस जीवनेक संगर्स है, यस जीवनेक युद्ध है, लेकिन हम लोग सफल कैसे हो पाएंगे, दोस्तों, only three things gives you 100% success, ये तीन बातें आपको 100% सफलता दिलाएंगी, आप चाहिए किसी भी छेतर में काम करते हो, ये तीन चीजे हर इंसान के पास होनी चाहिए, चाहिए जो भी क काम करते हो, ये तीन चीजे आपके अंदर होनी चाहिए, तो पहला आता है दोस्तों, 90% excitement, यानि 90% उत्सा, जोस, जुनून, ये सारी चीजे जब आपके अंदर होती है, तो आप सफल इंसान बनने की और चले जाते हैं, दोस्तों 90% excitement, जोस, जुनून होना चाहिए आपके अंदर, जब किसी से हाथ मिलाते हों, तो हाथ एकदम पूरा उत्सा के साथ, जोस के साथ, जुनून के साथ, मिलाना होता है, याना की मरे मरे से, दोस्तों 90% excitement, बहुत ही माइने रखता है, जोस और जुनून आपके अंदर होना चाहिए, तभी आप लाइश में सक्सेस होता हैंगे, suppose that, अगर आपके पास सुजू की डिजायर है, और अगले के पास फोर्चनर है, वो उतरता है, आपको लगता है, कि अंसे तो बड़ा आदमी है, अरे नहीं, आपको उससे बहुत ही जोस के साथ, जुनून के साथ, गर्मी के साथ, हाथ मिलाना होगा, ताकि अगले क पता नहीं चले कि इसके पास क्या है, नहीं है, बलकि अगले को महसूस होना चाहिए, कि जिसके साथ मैंने हाथ मिलाया, वाकई दमदार आदमी है, दोस्तो एक्साइटमेंट होना बहुत ही आवस्यक होता है, आप जिस सेक्टर में काम कर रहे हैं, वहाँ भी एक्साइटमे होता है, अब किसी को कोई समान बेशते हो, पूरा गैरेंटी के साथ बेशते हो, क्योंकि आपके अंदर वह एक्साइटमेंट देख करकी अगला समान लेता है, या अगला कोई भी चीज़ आपके साथ परचेस करता है, आपसे कुछ भी खरीदता है, तो ये चीज़े जरू होना चाहिए दोस्त, excitement होना बहुत ही जरूर होता है, अब marketing line में बहुत सारे होते, call आता है, नहीं सराज नहीं हो पाया, ये नहीं हो पाया, वो नहीं हो पाया, अरे not, आपको वो दिखाना होगा, धंदारी के साथ उनसे बात करने हो, yes sir, मैं cost कर सकता हूँ, मैं बेच सकता मैं ये कर सकता हूँ, ये होना बहुत ही जरूरी होता है, अब network marketing आप करते हो, दोस्तों, 90% excitement यहाँ चाहिए ही चाहिए होता है, applying का phone आता है, हम लोग मरे मरे साहवाज में बाते करते हैं, not, जब applying का phone आता है, हम लोग को पूरा धंदारी के साथ बात करना है, चाहे काम हो फिल्ड में जाते हो, कहीं प्लान देने जाते हो, अपना सीस्टम के बारे में जानकारी देने जाते हो, जब आप excitement के साथ बात करते हैं, तो अगले को लगता है, चाहे बिजनेस कैसा भी हो, लगए इनके साथ आएंगे ना, जीवन में आगे बढ़ते चले जाएगे, दोस दूसरा आता है 8% टेक्निक दोस्तों ये प्रेक्टिसाइज है जो आपके सिनियर है जिसके अंडर काम करते हैं उनको वो टेक्निक पता है उनको वो प्रेक्टिसाइज पता है क्योंकि उन्होंने वो चीज देखा है तो दोस्तों ये 8% टेक्निक अगर फिल्ड में जाते हैं स जिनियर के साथ अगर आप जाते हैं या जो आप से अच्छे जानकार होते हैं उनके सब जब जाते हैं उनको बहुत सारी जाइजें होती है जो वहां आप sa सीख पाएंगे, क्यूंकि आप लोगों को देखेंगे बात करतें कैसे किसे पैसा लेते हैं कैसे क्या करतें वह सारी टखूनिक आपको सेखने को मिलेगे अब नेटवर्क मार्किटिम में जाते हो अपलाइन के साथ तो वहाँ भी अगर 2% fine tuning यानि आपसी तालमेल अगर आपके अंदर हैं तो किसी सापके जगड़े नहीं होंगे, किसी सापके जहमले नहीं होंगे, किसी साप लड़ेंगे नहीं, आप किसी के घर में जाके खाना भी खा सकते हैं, अगर 2% fine tuning आपके अच्छी रहे तब, दोस्तों यहाँ आप कोई भी समान सेल कर रहे हैं, तो कस्टमर से भी fine tuning बढ़िया होना चाहिए, बहस नहीं करनी है, आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे, बहुत तरह के तरह की लोग मिलेंगे, आपसे उलजना चाहिएंगे, लेकिन अगर आपके अंदर fine tuning होगी, तो आप कहीं भी नहीं फ दोस्तों ये 2% fine tuning होना ही बहुत ही जरूरी होता है, अब किसी भी छेतर में ले लो, ये तीन चीजे हर एक इंसान के पास होनी चाहिए, तब ही आप life में success कर पाएंगे, और ये important है 2% fine tuning, अगर ये आपके अंदर है, तो आप किसी से उलज ही नहीं सकते, ये guarantee 100% guarantee है, दोस्त किसी तालमेल, अपने husband, wife में, माता, पिता, अपने घर में, अपने बच्चों से, अपने आसपास से, अगर ये fine tuning है, तो आपको success करने से कोई नहीं जोग सकता है, only three things gives you 100% success, ये 3 चीजे आपको जिंदगी में आगे बढ़ा देंगी, और जिंदगी में सफल बनाएंगी, दोस्तों, अगर हमारी बातों से आप लोगों को बुरा लगा हो, तो छमा कर दिजेगा, अगर कुछ भी बाते अच्छी लगी हो, जीवन में अमल करके उसको उतार लिजेगा, धन्यवाद दोस्तों